नमस्कार सभी विद्यार्थियों का एक बार पुनः SLB Hindi tricky YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आपको विदित होगा कि हम इस वक्त विगत वर्षों के प्रश्न पत्र इस यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं और उसमें हम देख रहे हैं कि हिंदी अनिवार्य की जो पाठ्य पुस्तकें हैं, जो व्याकरण है, उनमें से किस प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं। तो यहाँ पर हम आज के वीडियो में देखेंगे उच्च माध्यमिक परीक्षा 2016 और उसमें मूक बधिर विद्यार्थियों का जो पेपर हुआ था हिंदी अनिवार्य का, वह पेपर देखेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार के महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पर हम उन्हीं प्रश्नों का जिक्र करेंगे जो अपने पाठ्यक्रम में है। तो चलिए देखते हैं आज के प्रश्न। तो इसमें पहला प्रश्न है वो पूछा जाता है अपठित काव्यांश। यहाँ पे दिए गए थे प्रश्न और हमसे पूछी जाएगी, हमसे भी प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन हमारे को दिए हुए होंगे अ, ब, स और द, यानी विकल्प दिए हुए होंगे, उनमें से लिखने हैं। तो इसका जिक्र हम यहाँ पे नहीं करेंगे। दूसरा प्रश्न अपठित गद्यांश का पूछा जाएगा और इसमें भी प्रश्न पूछे गए थे, लेकिन हमें वही बात है कि अ, ब और स, द ऑप्शन दे के पूछे जाएंगे, तो इस प्रश्न की भी हम बात नहीं करेंगे। लेकिन जब हम खंड ब में आते हैं तो यहाँ पे दिया हुआ होता है निबंध, और निबंध बहुत ही महत्वपूर्ण जो है उसमें यदि हम देखें बालिका शिक्षा और राष्ट्र निर्माण में युवकों का योगदान, तो युवाओं का राष्ट्र निर्माण में क्या योगदान है, तो ये विषय महत्वपूर्ण है। अब आतंकवाद का विषय आज तक नहीं चलता है, विज्ञान के चमत्कार ठीक है, बालिका शिक्षा स्वावलंबन, मतलब इस प्रकार के विषय है वो परीक्षा में बनते हैं। प्रतिवेदन और रिपोर्ट अपने पाठ्यक्रम में नहीं है। लेकिन उसके बाद यदि हम बात करें पत्र की, तो पत्र में देखिए, आप घर से दूर रहकर अध्ययन कर रहे हैं, विद्यालय के प्रधानाचार्य को विद्यालय में मोबाइल फ़ोन रखने की अनुमति मांगते हुए एक प्रश्न, एक पत्र लिखिए। तो ये आपको पत्र लिखना है किसको, विद्यालय के प्रधानाचार्य को। तो आप लिखेंगे कि सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य, ठीक है। या फिर अथवा में आप विज्ञान के विद्यार्थी हैं और विज्ञान विषय की अतिरिक्त कक्षा की आवश्यकता है, इसको देखते हुए आपको एक प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है। इसके बाद जो फीचर और आलेख है, इसमें यद्यपि आपके पेपर में छोटे प्रश्न बनेंगे, आपसे इन विषयों पर फीचर है वो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि फीचर क्या है, फीचर क्या है और आलेख क्या है, इनकी परिभाषा और इनको लिखने की शैली, इनको लिखने का शैली मतलब तरीका क्या है और इनकी भाषा कैसी होती है। ये प्रश्न आपको तीन जरूर याद रखें, इनकी परिभाषा, इनकी लेखन शैली और इनकी भाषा।
इसके बाद बात करें तो खंड जो स आता है, यहाँ पे काव्यांश दिया हुआ है पाठ्य पुस्तक का और पाठ्य पुस्तक आरोह का। आरोह का काव्यांश है और यहाँ पे प्रश्न पूछे गए हैं, जबकि अपने को इसकी क्या करनी है, व्याख्या करनी है। अब की बार ऐसा प्रश्न आएगा तो देखिए, हो न जाए पत में रात कहीं, तो ये जो हरिवंश राय बच्चन की कविता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, तो वहाँ से लिया गया है। देखिए किस प्रकार का काव्यांश आपसे पूछा जा सकता है। और मजे की बात यह है कि इसमें प्रश्न किस प्रकार के बनते हैं ये भी अपने को ध्यान देना है। जैसे थका हुआ व्यक्ति क्या सोचकर जल्दी जल्दी चलता है, तो ये एक नंबर का प्रश्न बन सकता है आपके। बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, इस कथन का क्या आशय है और कवि व्याकुल क्यों है। इसके बाद जो अथवा में आपको दिया हुआ है, ये देखिए हर पेपर में पतंग कविता का एक काव्यांश दिया हुआ है, तो ये आप मान के चलें कि आपको पतंग कविता का काव्यांश व्याख्या के लिए मिलेगा। अब इस काव्यांश में से प्रश्न पूछा कि डाल की तरह लचीले वेग से क्या तात्पर्य है बच्चों के संदर्भ में, बच्चों को गिरने से कौन बचाता है और पतंग उड़ाते समय बच्चों को क्या अनुभव होता है। इसके बाद बात करें आगे के प्रश्नों की, तो ये प्रश्न आपके शिल्प सौंदर्य और भाव सौंदर्य का है, ये आपसे नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं प्रश्न नंबर दस की, और प्रश्न नंबर दस है, ये पाठ्यपुस्तक आरोह का ही है। बात और भाषा परस्पर जुड़े होते हैं, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है, कैसे? प्रश्न नंबर दस का ब, कैमरे में बंद अपाहिज कविता का मूल भाव लिखिए। मैं फिर आपसे कहूँगा वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। स सहर्ष स्वीकारा है कविता में कवि किन स्थितियों को सहर्ष स्वीकार करना चाह रहा है और क्यों। इसके बाद बात करें प्रश्न नंबर ग्यारह की, तो यह प्रश्न पाठ्य पुस्तक का गद्यांश है। जैसे ये जैनेन्द्र कुमार का पाठ है बाजार दर्शन, उसमें से लिया हुआ है। यहाँ पे प्रश्न पूछे गए हैं और हमको तो वही बात कि हमको पेपर में लिखनी होगी व्याख्या। बाजार से हटपूर्वक विमुखता का क्या अर्थ है, कई पेपरों में पूछा है, ये बारह तेरह चौदह हर परीक्षा में पूछा गया है, तो ये प्रश्न बन सकता है। भगत जी के लिए चौक बाजार की सत्ता कब तक है, सारा बाजार भगत जी के लिए नहीं के बराबर कब हो जाता है और चांदनी चौक का आमंत्रण कब व्यर्थ हो जाता है। इसके बाद अथवा में दिया था भक्तिन जो संस्मरण है महादेवी वर्मा का, उसमें से, और उसमें प्रश्न पूछा था कि भक्तिन को किस बात से अपना अपमान प्रतीत होता है, भक्तिन की दृष्टि में अंधेरे क्या है, पहाड़ के बराबर अन्याय भक्तिन ने किसे माना है और भक्तिन बड़े लाट से क्यों लड़ना चाहती थी। तो ये एक प्रकार से प्रश्न किस प्रकार के बनते हैं वो आप जरूर देखें।
इसके बाद जो प्रश्न नंबर बारह है, ये पाठ्यपुस्तक से ही लिया गया आपके। और पाठ्यपुस्तक के प्रश्नों में बात करें तो काले मेघा पानी दे पाठ से यह है कि पानी के संदर्भ में लेखक व जीजी के विचारों में क्या विरोध था, स्पष्ट कीजिए। पहलवान की ढोलक मृत गांव में संजीवनी शक्ति कैसे भरती थी, लिखिए। चार्ली चैपलिन का पाठ अपने नहीं है, लेकिन यह प्रश्न देखिए हर पेपर में पूछा है और ये बनेगा प्रश्न कि श्रीश, कबीर और कालिदास तीनों के मध्य में लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या समानताएं बताई, विश्लेषण कीजिए। इसके बाद प्रश्न नंबर तेरह आता है अपनी पाठ्यपुस्तक वितान का, और इसमें देखिए अ ऑप्शन देखिए आप और ब भी देखिए, दोनों हर बार परीक्षाओं में प्रश्न रिपीट होते हैं। किशनदा की मौत, किशनदा की कौन कौन सी परंपराएं यशोधर बाबू को प्राप्त हुई, यशोधर बाबू की पत्नी के उन परंपराओं के प्रति क्या विचार थे। और ब में दिया है, लेकिन अब अकेलेपन से लेखक को कोई ऊब नहीं होती। जूझ में लेखक द्वारा ये वाक्य क्यों कहा गया है, लेखक को ऊब क्यों नहीं होती। जूझ कथानायक आनंद यादव पाठ के आधार पर आपको लिखना है, एन फ्रैंक वाला पाठ अपने नहीं है। इसके बाद प्रश्न चौदह था और चौदहवें प्रश्न में भी वितान से पूछा है, स और ब दोनों नहीं है, लेकिन ए देखिए, सीखना हर एक की बात ठहरी लेकिन अपनी छोड़नी नहीं हुई। यशोधर बाबू ने ये वाक्य कब और क्यों कहा, सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर लिखिए। इसके बाद प्रश्न नंबर पंद्रह था और वो भी ये अपनी पाठ्य पुस्तक वितान है उसी में से है, लेकिन पंद्रह नंबर के मोहनजोदड़ो और एन फ्रैंक दोनों अपने पाठ्यक्रम में नहीं है। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये था दो हज़ार जो आपका पाठ्यक्रम बोर्ड की परीक्षा का था दो हज़ार, देखिए आप दो हज़ार सोलह का पाठ्यक्रम। और इस प्रकार हम हर वर्ष के पाठ्यक्रम है उनके जो विगत वर्षों के प्रश्न पत्र है वो आपके सामने ला रहे हैं और बता ये रहे हैं कि अपने पाठ्यक्रम में सम्मिलित पाठों में से किस प्रकार के प्रश्न बन रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और आपको यह तय करने में यह वीडियो काफ़ी सहायक सिद्ध हुआ होगा कि किस प्रकार के प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बन सकते हैं। इस वीडियो के बाद मैं वीडियो लेकर आऊँगा उच्च माध्यमिक परीक्षा 2016 का ही, लेकिन वो सामान्य विद्यार्थियों का होगा, मूक बधिर विद्यार्थियों का नहीं होगा। तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें। इस वीडियो को लाइक करें, साथियों तक शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।